नमस्कार किसान भाइयों किसान भाइयों, जिन किसानों ने गन्ना बुआई पछेती की है, उनके सामने फ़िलहाल एक समस्या पैदा होने वाली है और यह समस्या जब आ चुकी होगी और गन्ना फसल में नुकसान भी हो चुका होगा, तब इसका पता आपको लगेगा। मेरा उद्देश्य इस वीडियो को बनाने का यह है कि आपको समय रहते सचेत कर सकूँ, ताकि आप समय से ही इसका उपचार कर सकें। मेरे प्यारे किसान भाइयों, यदि अभी तक आपने A4channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके इसे सब्सक्राइब कर दें। तो चलिए किसान भाइयों, मैं बताता हूँ कि कौन सी समस्या ऐसी है जो फ़िलहाल आने वाली है। जिन किसानों ने गन्ना बुआई लेट की है और उनकी अब वो खुदाई और जुताई दोनों तरीके से कर रहे हैं, लेकिन मौसम ने एकदम से करवट बदली है। जो फ़िलहाल मानसून पंद्रह दिन पहले चल रहा था और जहाँ का तहाँ रुका है और फ़िलहाल बारिश भी नहीं हो रही है। और दूसरी समस्या ये है कि गर्म हवाएँ यानी कि लू चल रही हैं और इसमें सबसे ज़्यादा जो लगने का खतरा होता है गन्ना फसल में रोग, वो है कंसवा। कंसवे को आप ये समझ लिए कि जब भी गर्म तेज़ हवाएँ चलेंगी तो उस समय केवल एक रोग सबसे ज़्यादा लगता है, वो होती है कनसवा। क्योंकि जब परवा हवा चलती है ये तब बहुत ही न के बराबर लगता है, इस बात को आप समझ लें। क्योंकि जब गर्म हवाएँ चलती हैं तो जो इसका कीट होता है, गन्ना पौधा जो ज़मीन से सटा हुआ स्थान होता है तना गन्ना पौधे का, वहाँ पर ये एक छेद करता है, उसके अंदर घुस जाता है और वहाँ पर ये अंडे देकर वहीं से उल्टा वापस भी हो जाता है और यही प्रक्रिया वो सभी गन्ना पौधों में करता है। तो इस समय वो यह जो समस्या है ये आ रही है, क्योंकि अब गर्म तेज़ हवाएँ लू चल रही हैं। तो जिन किसान भाइयों ने गन्ना पछेती बुआई की है तो यहाँ पर वे सचेत हो जाएं। एक तो वे जो गन्ना खुदाई और जुताई कर रहे हैं उसे ऐसे ही न छोड़ें, उसमें पानी की व्यवस्था तुरंत करने का करें, उसमें पानी लगाएं। और यदि अभी तक आपने कोई कीटनाशक नहीं डाला है तो उसमें आप कोराजन, क्लोरो या प्रोफेनोफोस, कार्टप या विलियम फ्लेक्सी भी उसमें आप लगा सकते हैं। यदि कोराजन डालना चाहते हैं तो डेढ़ सौ एम एल पर एकड़ के हिसाब से यूज़ कीजिए और इसे आप जब खेत आपका बिल्कुल सूखा हो तब इसे यूज़ करें और जड़ों के पास दें, इसकी आप स्प्रे न करें, ड्रिंचिंग करें इसकी। सीधा पानी यानी कि तने के पास इसका डालना चाहिए, तभी यह अच्छा रिजल्ट देती है। इसमें एक टेक्निकल है क्लोर एंट्रानिलिप्रोल, साढ़े अट्ठारह परसेंट होता है और ये गन्ने के अंदर लगने वाले सभी कीटों को कंट्रोल करता है। वैसे आप क्लोरोप्रोफेनोफोस सस्ती दवाई है, लेकिन इनका रिजल्ट बीस या पच्चीस दिन का ही होता है। तो आप समय का ख्याल रखें, जो ये तेज़ हवा लू चल रही है इसमें आप खुदाई जुताई करके तुरंत पानी लगाएं, तुरंत उसमें आप कीटनाशकों का प्रयोग करें ताकि गन्ना पौधे में कंसवा रोग न लग सके, क्योंकि मौसम जो है ये लू का मौसम है और इसमें बहुत ही जल्दी आपकी गन्ना फसल में यह लगता है। फिर मिलते हैं ताज़ा अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय जवान जय।